जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि सत्रह अक्टूबर दिन शनिवार से नवरात्र वर्ष दो हज़ार बीस का शुरुआत हो रहा है। सत्रह अक्टूबर को कलश की स्थापना की जाएगी, घट स्थापना लोग करेंगे और घट स्थापना शुभ मुहूर्त में करेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि नवरात्र दो हज़ार बीस में घट स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है, घट स्थापना के लिए आपको किन सामग्री की ज़रूरत होगी, नवरात्र पूजा के लिए नौ दिनों के लिए कौन से पूजन सामग्री की ज़रूरत होगी, साथ ही साथ अखंड ज्योत जलाने के लिए कौन से सामग्री की ज़रूरत होगी, माँ दुर्गा को क्या चढ़ाने के लिए सामग्री की ज़रूरत होगी, ये सब आप नवरात्र शुरू होने से पहले ही इसका इंतजाम कर ले तो आपको कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो चलिए जानते हैं, इस बार वर्ष दो हज़ार बीस में शारदीय नवरात्रि की शुरुआत सत्रह अक्टूबर से हो रही है। नौ दिनों तक मां की पूजा अर्चना का कार्यक्रम चलेगा। इन नौ दिनों में भक्त पूरी श्रद्धा से मां की भक्ति में लग जाते हैं। नवरात्रि की शुरुआत कलश स्थापना के साथ होती है। कलश स्थापना और पूजा की विशेष तैयारी की जाती है। तो चलिए जानते हैं पूजन सामग्री के बारे में। तो नवरात्रि के लिए आपको पूजन सामग्री क्या ज़रूरी है? तो लाल रंग माँ दुर्गा का सबसे खास रंग माना जाता है, इसलिए पूजा शुरू करने से पहले लाल रंग के आसन का इंतजाम कर लें। आप लाल रंग के कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा माँ के लिए लाल चुनरी, कुमकुम, मिट्टी का पात्र, जौ, साफ की हुई मिट्टी, जल से भरा हुआ जल से भरा हुआ सोना, चांदी, तांबा, पीतल या मिट्टी का कलश, लाल सूत्र, मौली, इलायची, लौंग, कपूर, साबुत सुपारी, साबुत चावल, सिक्के, अशोक या आम के पांच पत्ते, पानी वाला नारियल, फूल, माला और नवरात्रि का कलश मंगवा लें। माँ दुर्गा को खाली चुनरी कभी भी न चढ़ाएं। चुनरी के साथ सिंदूर, नारियल, पंचमेवा, मिष्ठान, फल, सुहाग का सामान चढ़ाने से माँ खुश होती है और आशीर्वाद देती है। माँ दुर्गा को चूड़ी, बिछिया, सिंदूर, महावर, बिंदी, काजल अवश्य चढ़ाना चाहिए। अब चलिए जानते हैं अखंड ज्योत जलाने के लिए। अगर आप नवरात्र में अखंड ज्योत जलाना चाहते हैं तो पीतल या मिट्टी का दिया साफ करके मंगा लें। ज्योत के लिए बाती, साथ ही रुई की बाती भी, रोली, सिंदूर, चावल जरूर रखें। हवन के बिना माँ की पूजा अधूरी मानी जाती है, इसलिए हवन कुंड, लौंग का जोड़ा, कपूर, सुपारी, गूगल, लोबान, घी, पंचमेवा और अक्षत का इंतजाम अवश्य कर लें।
अब चलिए जानते हैं घटस्थापना या कलश स्थापना की विधि क्या है। तो सुबह स्नान कर साफ सुथरे कपड़े पहने। इसके बाद एक पात्र लें, उसमें मिट्टी की एक मोटी परत बिछाएं, फिर जौ की बीज डालकर उसमें मिट्टी डालें। इस पात्र को मिट्टी से भरें। इसमें इतनी जगह जरूर रखें कि पानी डाला जा सके। फिर इसमें थोड़े से पानी का छिड़काव करें। अब एक तांबे के लोटे पर रोली से स्वास्तिक बनाएं। लोटे के ऊपरी हिस्से में मौली बांधें। अब इस लोटे में पानी भरकर उसमें कुछ बूंदे गंगाजल की लाएं। उस फिर उसमें सवा रुपया दूब, सुपारी, इत्र और अक्षत डालें। इसके बाद कलश में अशोक या आम के पांच पत्ते लगाएं। अब एक नारियल को लाल कपड़े के लपेट कर उसे मौली से बांध दें। फिर नारियल को कलश के ऊपर रख दें। अब इस कलश को मिट्टी के उस पात्र के ठीक बीचों बीच रख दें जिसमें आपने जौ बोए हैं। कलश स्थापना के साथ ही नवरात्रि के नौ व्रतों को रखने का संकल्प लिया जाता है। आप चाहें तो कलश स्थापना के साथ ही माता के नाम की अखंड ज्योत भी जला सकते हैं। अब चलिए जानते हैं घटस्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है। तो नवरात्रि का पर्व आश्विन मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से प्रारंभ होगा, जो सत्रह अक्टूबर को पड़ रही है। इस दिन सूर्य कन्या राशि में, चंद्रमा तुला राशि में विराजमान होंगे। नवरात्रि के प्रथम दिन घटस्थापना का शुभ मुहूर्त प्रातःकाल छः बजकर तेईस मिनट से लेकर प्रातःकाल दस बजकर बारह मिनट तक है। अब चलिए जान लेते हैं कि घटस्थापना में भूल कर भी ना करें ये गलतियां। वो कौन सी गलतियां हैं जो कि आपको भूल कर भी घटस्थापना में नहीं करना है नवरात्र के दिनों में। सबसे पहले इस बात का ध्यान रखना है कि कलश स्थापना हमेशा शुभ मुहूर्त में ही करनी चाहिए। ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा जो है देवताओं की दिशा मानी जाती है। इसी दिशा में माता की प्रतिमा तथा घटस्थापना करना उचित रहता है। माता के सामने जो अखंड ज्योत आप जलाएंगे उसे आग्नेय कोण यानी पूर्व दक्षिण में रखें। पूजा करते समय मुंह पूर्व या उत्तर दिशा में रखें। घटस्थापना चंदन की लकड़ी पर करें तो शुभ होता है। पूजा स्थल के आसपास गंदगी नहीं होनी चाहिए। आपने अखंड ज्योत कलश स्थापना या घटस्थापना की है तो घर को खाली आपको कभी भी नहीं छोड़ना है। घर में ताला बंद नहीं होना चाहिए। किसी न किसी सदस्य को घर में अवश्य रहना चाहिए। एक बार आपने अखंड ज्योत जला लिया है तो उसे बुझने देना नहीं चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान रखना है आपको। तो दोस्तों, आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.